कुमोडिटी मार्केट से जुड़ी हर खबर सिफ न्यूज मार्केट 24 पर खबर काम की नमस्कार दोस्तों वलकम बैक चुआ चानल न्यूज मार्केश 24 बात करेंगे आज द्रहन बजार में खास और से चने अरहर उड़ात भूंग मसूर दाल के बारे में जानेंगे द्रहन ब बारे में बात कर लेते हैं तेजी रोकने में नेट फेड़ना का मज़रा रही है चने की बजार में तेजी 6,000 का लेवल पाथ कर चुकी है 500 की पर चने करेंगे जा चुका है राइस्टान लाइन में चाने के दाम चाने के दाम 675 रुपे चने में नई फसल फरवरी मार्च म मिछले साल की तुमना में काफी कम देखा जा रहा है और तेवारी सीजर के कारेंट चने डाल बेशन की मांग बनी रहने का अनुमान है ऐसे में सी कीमतों में तेजी और मनी काफी हर्तक निपेट की निवदा पर निर्भर करती है बात करते हैं इसके बाद अरहर दाल के बार पर देखा गया कोला में देशी रहर के बल्टी भाव तेज होकर बारह जार पांसों तक मार्केट में देखे गए चालोखर एक मेरे कि वुआ पिछले साल की तिरना में कम हुए साथ एक एक पत्तक सीजन और में करण बनी रहने का नुमान नजरा आरा है इस्ट्रॉक लिमि लिए लेड़ की मौजूदा चीमितों में बड़ी तेजी आने के आसार कम नजर आ रहा हैं बात करते हैं इसके बाद मसूर दाल के बारे में तो मसूर पर थोड़ा संदेह नजर आ मंदा हाला की नहीं है हलकी सीनल भी जरूर आ सकती है बहुत सब्सक्राइब देशी के साथ साथ आइपित मसूर के दाम इस वक्त बजारों में अच्छे का से तेज देखे जा रहे हैं दिली में देशी मसूर के दाम 75 रुपर तक बढ़कर सरसर सो पचास सो बीच के बीच सब्सक्राइब देखे जा रहे हैं और आल जो ट्रेंड है वो तो आपको यहां से पॉस्टिवी देखने को मिल सकता है बात करते हैं अंत्र में उड़त दाल की बहुत सब्सक्राइब नहीं है आज रायपूर में देशी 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 की दाम 8575 रुपर पतिक देखे गए बोल्ट उड़त की दाम 9200-9300 रुपर पतिक देखे गया चेनई में 50 रुपर तक बढ़ गए 9400 रुपर पतिक दाम यहां पर हो चुका इस दोरान उड़त एसक्यू के दाम भी बढ़ गया 8600 रुपर पतिक देखे दाम इसका मार्केट में देखा गया तो दर्ण बजार पर इन दिनों काफी ज़्यादा बड़त के साथ कारुबार देखा जा रहा है बहुत सब्सक्राइब आपको बजारों में फिलहाल के लिए पॉस्टिक देखने को मिल सकता है तो आज खबरों झाल झाल झाल